हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे SSC CGL 2017 टीयर 1 का सेट 5 और ये पेपर कंडक्ट हुआ था 8 अगस्त 2017 को मॉर्निंग शिफ्ट में। तो चलिए डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन पेपर को। इस क्वेश्चन पेपर में 25 क्वेश्चन हैं जैसे कि टीयर 1 में आते हैं, और ये हैं आपके एरर के क्वेश्चन। देखिए ये है फर्स्ट क्वेश्चन, आप यहाँ पर देख सकते हैं, और बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट पर ये आधारित क्वेश्चन है। No sooner did I come out of my home to go to market when it started raining heavily which drenched me completely. ठीक है, जैसे ही मैं घर से बाहर निकला मार्केट में जाने के लिए, तेज बारिश होने लगी और उसने मुझे पूरी तरीके से भिगो दिया। ड्रेंच का अर्थ होता है भिगोना, ठीक है, ड्रेंच या पानी में भीग जाना। अब देखिए यहाँ पर आपको दो तीन कॉन्सेप्ट ध्यान में रखने हैं कि नो सूनर एक निगेटिव वर्ड है, और नो सूनर यदि सेंटेंस में शुरू में आता है तो इसमें हम सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब में सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब को इन्वर्ट कर देते हैं, उसका उसका जो सीक्वेंस है उसको उल्टा कर देते हैं। यानी पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, यदि कोई निगेटिव वर्ड आता है सेंटेंस के शुरू में। तो ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट है। चूंकि नो सूनर एक निगेटिव वर्ड है इसलिए हम I did नहीं बोलेंगे, did I बोलेंगे। ठीक है, तो ये सही है, लेकिन यदि I did आप यहां पर रखेंगे तो ये सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। अब नो सूनर जो है, नो सूनर के बाद हम लगाते हैं then, T H A N, when हम नहीं लगाते। तो यहां पर ये जो वर्ड है ये गलत है। अब ये जो वर्ड है ये किस पार्ट में है, ये है आपका सेकंड पार्ट में, तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा आपका सेकंड। ठीक है, तो एक कॉन्सेप्ट आपको ये देखना है सब्जेक्ट वर्ब इन्वर्जन का, और नो सूनर के बाद हम T H A N then लगाते हैं, व्हेन या T H E N then हम नहीं लगाते। यहां पर इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे, no sooner is followed by then, no sooner के बाद हम then लगाते हैं, और हार्डली और स्कैसली के बाद हम व्हेन लगाते हैं। नो सूनर के बाद हम then लगाते हैं, T H A N then, ये वाला then नहीं आएगा, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिए, T H A N then आएगा। और हार्डली और स्कैसली इसके बाद हम लगाते हैं व्हेन। और एक ये सब्जेक्ट इन्वर्जन का जो रूल है इसको आप ध्यान रखिए, इस पर भी आधारित क्वेश्चंस एसएससी एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं, ये भी एक बेसिक क्वेश्चन है। Unless you do not obey your elders you will not succeed in your life. यदि आप अपने बड़ों की इज्जत नहीं करते हैं तो आप अपनी लाइफ में सफल नहीं होंगे। ये अनलेस वाले जो सेंटेंस होते हैं इसमें दो पार्ट होते हैं, ठीक है। एक तो ये है आपका कंडीशन पार्ट, जिसमें कंडीशन लगी हुई है, जिसमें शर्त लगी हुई है कि यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो ऐसा नहीं होगा। ये है आपका रिजल्ट पार्ट। यहां पर हम रिजल्ट को शो कर रहे हैं, यहां पर हम कंडीशन को शो कर रहे हैं। तो कंडीशन वाले पार्ट में इस तरह के वर्ड आते हैं, अनलेस, if, when, until, ठीक है। तो इस तरह के इसमें यहां पर मैं आपको दो तीन कॉन्सेप्ट बता रहा हूं कि कंडीशनल जो पार्ट है इसको आपको प्रेजेंट सिंपल टेंस में रखना है, हमेशा इसको प्रेजेंट सिंपल टेंस में रखना है। और इसमें अनलेस चूंकि एक निगेटिव वर्ड है इसलिए इसके साथ डू नॉट का प्रयोग नहीं होगा। अनलेस का अर्थ होता है इफ नॉट और डू नॉट का अर्थ होता है डू नॉट, तो इसमें मतलब आपके दो नॉट आ गए यहाँ पर, इसलिए ये सेंटेंस आपका गलत है। तो फर्स्ट पार्ट जो होगा ये आपका गलत पार्ट है, यानी यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा फर्स्ट। अनलेस जो है एक निगेटिव आपका वर्ड है, तो डबल निगेटिव का यहाँ पर आपकी गलती आ गई है, ठीक है। और सक्सीड जो है ये वर्ब है, इसका अर्थ होता है सफल होना। सक्सेस एक नाउन है और सक्सीड एक वर्ब है, इन दोनों में अंतर भी आपको पता होना चाहिए। सक्सेस एक नाउन है, सक्सीड एक वर्ब है, और सक्सीड की जो सेकेंड फॉर्म होती है वो सक्सीडेड होती है, थर्ड फॉर्म जो होती है वो सक्सीडेड होती है। अनलेस, अनटिल, इफ, व्हेन और वाइल, इनके बाद हम हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस का ही प्रयोग करेंगे। यदि यहाँ पर मैं ऐसे लिख देता हूँ unless you will not obey, तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सही सेंटेंस होगा अनलेस यू ओबे, यहाँ पे डू नॉट नहीं आएगा और डू नॉट के स्थान पर विल नॉट भी नहीं आएगा, क्योंकि अनलेस वाला पार्ट है इसको हम प्रेजेंट सिंपल टेंस में हमेशा रखते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, 14 kilometres not a such distance to reach to my office. अब देखिए 14 किलोमीटर्स अपने आप में यदि किलोमीटर्स के सेंस में देखें तो ये एक से ज़्यादा किलोमीटर्स हैं, ठीक है। तो 14 के बाद हमने किलोमीटर्स में एस इसलिए लगाया है क्योंकि यहाँ पर 14 का नंबर है, लेकिन 14 किलोमीटर्स अपने आप में एक डिस्टेंस है, और डिस्टेंस क्या है, एक सिंगुलर नाउन है, ठीक है। इस चीज़ को बहुत ध्यान से, एक अच्छा क्वेश्चन है, ये एक बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है। जब हम प्लूरल नंबर को डिस्टेंस, वेट और हाइट पर अप्लाई करते हैं, जब हम प्लूरल नंबर को, बहुवचन संज्ञा को डिस्टेंस पर, वेट पर और हाइट पर हम अप्लाई करते हैं तो उसको हमेशा हम सिंगुलर लेते हैं। 14 किलोमीटर्स इज ए डिस्टेंस, मतलब 14 किलोमीटर्स तो है, लेकिन 14 किलोमीटर्स है क्या, वो दूरी है, वो एक डिस्टेंस है, और डिस्टेंस जो है वो एक सिंगुलर है, तो इसलिए यहाँ पर हम इसका प्रयोग करेंगे, आर का प्रयोग नहीं करेंगे। तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, good reading the sense of liberal educated mind. मतलब गुड रीडिंग इस चीज को बताती है कि आप एक एजुकेटेड व्यक्ति हैं। तो यहां पर देखिए गुड रीडिंग रीड्स तो आएगा नहीं, इसका तो कोई सेंस नहीं बन रहा। गुड रीडिंग बिलीफ्स, इसका भी कोई सेंस नहीं बन रहा। गुड रीडिंग स्टार्ट्स कोई सेंस नहीं बन रहा। गुड रीडिंग रिफ्लेक्ट्स, मतलब गुड रीडिंग ऐसा बताती है। अब यहाँ पर हम ये जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट सिंपल टेंस है, और गुड रीडिंग जो है देखिए यहाँ पर आप एक वर्ब, ये वर्ब का स्थान है, यहाँ पर आप कोई भी वर्ब लगाएंगे, ये आपका ऑब्जेक्ट इसको मान सकते हैं, इसको सब्जेक्ट मान सकते हैं। ये सब्जेक्ट है, यहाँ पर वर्ब आएगी और ये है आपका ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। तो ये सब्जेक्ट या नाउन की पोजीशन है। और प्रेजेंट सिंपल टेंस में जो वर्बल नाउन होती है उसको हम सिंगुलर में लेते हैं। जैसे walking is a good exercise, तो वॉकिंग जो है वो यहाँ पर आपका एक नाउन है, walking is a good exercise. तो गुड रीडिंग जो है यहाँ पर एक नाउन है और सिंगुलर नाउन है। ये जेरेंड जो होता है जिसको हम वर्बल नाउन बोलते हैं, इसको हम हमेशा सिंगुलर में लेते हैं। तो इसलिए यहाँ पर रिफ्लेक्ट्स जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर रिफ्लेक्टिंग या रिफ्लेक्टेड ऐसे अगर वर्ड होते ये सेंटेंस शायद गलत होता। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सी। हालांकि इस तरह के ऑप्शंस इसमें नहीं दिए हैं कि रिफ्लेक्टेड या रिफ्लेक्टिंग, हैज रिफ्लेक्टेड, इस तरह के ऑप्शन इसमें नहीं दिए हैं। यहाँ पर आपको सही जो आंसर होगा वो होगा सी। और वर्बल नाउन जो होती है, जेरेंड जो होता है, उसको हम सिंगुलर हमेशा काउंट करते हैं। यहाँ पर ये सिमिलर वर्ड्स कुछ पूछे गए हैं आपसे। फ्रिवोलस बहुत ही अच्छा वर्ड है। फ्रिवोलस का अर्थ होता है एकदम से स्टूपिड या एकदम से मूर्खतापूर्ण या सिली। और फ्रिवोलस के आ, फ्रिवोलस के यहाँ पर मैंने सिनोनिम्स आपको बताए हैं। फ्लिपेंट हो, एक होता है, एक ग्लिब होता है, एक इनेन होता है, ये सारे फ्रिवोलस के सिनोनिम हैं। और प्यूराइल के सिनोनिम ये दिए हैं, एडोलोसेंट होता है, इन्फेंटाइल, इन्फेंटाइल मतलब बच्चों जैसा, जुवेनाइल मतलब बच्चों जैसा। तो ये दोनों एक ही वर्ड हैं और यहाँ पर इसका सही आंसर जो होगा फ्रिवोलस का वो होगा प्यूराइल, यानी सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। और ये एक्स्ट्रा वर्ड मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, इनको भी आपको याद करना है। फ्रिवोलस के सिनोनिम है फ्लिपेंट, ग्लिब और इनेन, और प्यूराइल के हैं एडोलोसेंट, इन्फेंटाइल और जुवेनाइल। ठीक है, आगे हम देखते हैं पेट्रीफाई का क्या अर्थ है। पेट्रीफाई, पेट्री एक्चुअली जो रूट वर्ड है उसका अर्थ होता है स्टोन या पत्थर। ठीक है, तो पेट्रीफाई का किसी चीज़ को पेट्रीफाई हम करते हैं तो उसको हम हार्ड बना देते हैं, उसको फॉसिलाइज कर देते हैं। ठीक है, तो इसीलिए पेट्रीफाई का सही सिनोनिम होगा यहाँ पे हार्डन, उसको कड़ा करना। हार्डन का अर्थ होता है, हार्डन एक वर्ब है और इसका अर्थ होता है किसी चीज़ को कड़ा करना। सॉफन इसका उल्टा होगा। ठीक है, तो पेट्रीफाई का चूंकि यहाँ पर सिमिलर सिमिलर वर्ड पूछा गया है, सिनोनिम पूछा गया है, इसलिए हार्डन जो होगा यहाँ पर इसका आपका सिनोनिम होगा। और अडॉर्न का अर्थ होता है सजाना, किसी चीज़ को डेकोरेट करना। काम का अर्थ होता है शांत, क्यूरियस का अर्थ होता है जिज्ञासु। और ये हैं आपके पेट्रीफाई और अडॉर्न के सिनोनिम्स। पेट्रीफाई का एक होगा फॉसिलाइज, एक होगा फ्राइटन यानी डर जाना, स्केयर का अर्थ भी डर जाना होता है। अडॉर्न का अर्थ होता है एम्बेलिश यानी सजाना। और ये एक अच्छा वर्ड है टिटीवेट, टिटीवेट का अर्थ भी सजाना होता है। गार्निश ये कुकिंग में यूज होता है ये वर्ड। और गिल्ड।
तो यहाँ पर टिटिवेट और गिल्ड ये दोनों इंपॉर्टेंट वर्ड हैं। इसका अर्थ होता है सजाना या एम्बेलिश करना, एम्बेलिशमेंट इसका नाउन होता है। ठीक है, तो ये हैं वर्ड, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। ये हम आठ आठ दो हज़ार सत्रह के रियल क्वेश्चंस मॉर्निंग शिफ्ट के सीजीएल एग्जाम के हम यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। आगे हम देखते हैं ग्रीगेरियस। ग्रीगेरियस मतलब जो एक मिलनसार व्यक्ति है, जो ग्रुप में रहना पसंद करता है, उसको हम बोलते हैं ग्रीगेरियस। लेकिन यहाँ पर आपको अपोजिट वर्ड बताना है। आप ध्यान से देखिए, अपोजिट वर्ड आपको बताना है, एंटोनिम बताना है। तो ग्रीगेरियस का अफेबल, जीनियल और अर्बेन, ये तो इसके सिनोनिम वर्ड हैं, मिलते जुलते वर्ड हैं। अफेल, अफेबल का अर्थ होता है फ्रेंडली, जीनियल का अर्थ भी होता है फ्रेंडली, और अर्बेन का अर्थ होता है वेल मैनर्ड। ठीक है, तो ग्रीगेरियस का जो एंटोनिम होगा वो होगा आपका इंट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट यहाँ पर इसका सही आंसर होगा ग्रीगेरियस का। आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे वर्ड मैंने एक्सप्लेन किए हैं, आउटगोइंग, सोशेबल, कंपेनिएबल, एक्सट्रोवर्टेड और अनरिजर्व्ड। ये हैं ग्रीगेरियस के सिनोनिम्स, ये हैं इसके एंटोनिम्स। इसमें आपका रेटिसेंट और टेसिटर्न दो इंपॉर्टेंट वर्ड हैं। अफेबल का होगा जीनियल और फ्रेंडली, और अरबेन का होगा डेबोनेयर, रिफाइंड, स्वाब और पॉलिश्ड। तो यहाँ पर ये डिटेल में मैंने काफ़ी सारे वर्ड दिए हैं, इनको भी आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं ट्रेमुलस। यहाँ पर इसका अपोजिट वर्ड आपको बताना है, और ट्रेमुलस मतलब यहाँ पर काफ़ी शोरगुल है या नॉइज़ है, तो उसको हम बोलेंगे ट्रेमुलस, और इसका अपोजिट होगा आपका स्टेबल। मतलब ट्रेमुलस का मतलब जिसमें काफ़ी काफ़ी ज़्यादा उथल पुथल है, काफ़ी ज़्यादा शोरगुल है, उसको हम बोलते हैं ट्रेमुलस। और इसका सिनोनिम जो होगा, इसका एंटोनिम जो होगा वो होगा स्टेबल या स्टेडी। ठीक है, फीबल का अर्थ होता है बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर, और फ्रूगल का अर्थ होता है इकोनॉमिकल, जो ज़्यादा पैसे खर्च करना पसंद नहीं करता। तो ट्रेमुलस का आप देख सकते हैं यहाँ पर अनस्टेडी, क्विवरिंग, ये इसके सिनोनिम है, और एंटोनिम होगा इसका स्टेडी या स्टेबल। फ्रूगल का होगा थ्रिफ्टी, इकोनॉमिकल और पेनी वाइज, और फीबल का होगा वीक। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, the alpha and the omega. क्या मतलब होता है इसका? द अल्फा एंड ओमेगा, इसका अर्थ होता है किसी भी चीज की बिगिनिंग और end. Beginning and the end को हम बोलते हैं अल्फा एंड ओमेगा। और इसका एक मतलब और होता है किसी भी चीज का मुख्य part, the principal element of something, उसको भी हम अल्फा और ओमेगा बोलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं throw up the sponge. Throw up the sponge एक अच्छा इडियम है और ये 2017 में पूछा गया है, और इसका अर्थ होता है हार मान लेना, डिफीट मान लेना या सरेंडर कर देना। तो सी इसका सही आंसर होगा, थ्रो अप द स्पंज. यहाँ पर आप पूरा डिटेल उसका देख सकते हैं और इस वीडियो को पॉज करके कुछ सेंटेंसेस भी इसके आप पढ़ सकते हैं।
ये है सेंटेंस इंप्रूवमेंट के कुछ क्वेश्चन और ये एक नया पैटर्न है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक वर्ड जो दिया है ब्रैकेट में, इसको आपको इम्प्रूव करना है। यदि आपको लगता है कि इम्प्रूवमेंट नहीं हो सकता इसका, तो आपका जो आंसर होगा वो होगा no improvement. I had a few eggs in the fridge, so we need to go to the market to buy them. ठीक है, I had a few eggs in the fridge, so we need to go to the market to buy them. मतलब हमारे फ्रिज में एक भी अंडा नहीं था। देखिए हम मार्केट कब जाएंगे? जब हमारे फ्रिज में एक भी एग नहीं होगा या बिल्कुल भी सामान नहीं होगा। तो यहाँ पर इसका मतलब है कि यहाँ पर आपको जो सेंस बताना है वो ना के बराबर का बताना है। मतलब हमारे फ्रिज में चूंकि एक भी एग नहीं था, ना के बराबर एग थे, इसलिए हमें मार्केट जाना पड़ा। तो ना के बराबर का जो सेंस हम बताते हैं वो बताते हैं हम फ्यू से। ए फ्यू का अर्थ होता है सम, यानी कुछ। यदि कुछ एग्स ऑलरेडी हैं तो हम मार्केट क्यों जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर लॉजिक देखिए, बहुत ही अच्छा ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपको चूंकि ना के बराबर का सेंस बताना है, इसलिए हम यहाँ पर लगाएंगे फ्यू। फ्यू और लिटिल, इनमें बेसिक डिफरेंस ये है कि फ्यू हम ऐसी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं जिसको हम काउंट कर सकते हैं, जो काउंटेबल नाउन होती हैं, और लिटिल जैसे अनकाउंटेबल नाउन होती है। जैसे एग्स को हम गिन सकते हैं तो इसलिए इसके लिए हमने फ्यू लगाया है। अब यदि हुआ शुगर या ऑयल या वाटर, इस तरह की चीज़ों के लिए हम लिटिल लगाएंगे जिसको हम गिन नहीं सकते हैं। फ्यू लगाते हैं हम काउंटेबल के लिए, लिटिल लगाते हैं हम अनकाउंटेबल के लिए। और यहाँ पर मैंने बहुत ही डिटेल में फ्यू का क्या मतलब है, लिटिल का क्या मतलब है, ए फ्यू का क्या मतलब है, इन सभी के मीनिंग मैंने बहुत डिटेल में दिए हैं। फ्यू का अर्थ होता है ना के बराबर, ए फ्यू का अर्थ होता है सम, दा फ्यू का अर्थ होता है जितने भी हैं सारे। उसी तरीके से लिटिल का अर्थ है, लेकिन लिटिल को हम लगाते हैं अनकाउंटेबल के लिए और फ्यू को लगाते हैं हम काउंटेबल के लिए। ये इसमें बेसिक डिफरेंस है। तो यहाँ पर आप ये सारे सेंटेंस आप देख सकते हैं। जैसे दा फ्यू का मैं आपको बता देता हूँ, the few suggestions that he gave were very useful, मतलब उसने जितने भी सजेशंस दिए वो सारे के सारे काफ़ी यूजफुल थे। ठीक है, ये मतलब है दा फ्यू का। ए फ्यू का मतलब होता है सम और फ्यू का मतलब होता है ना के बराबर। उसी तरीके से लिटिल का है, लेकिन लिटिल को हम यूज करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के लिए। यहां पर सेंटेंस इंप्रूवमेंट का दूसरा क्वेश्चन है, my brother is indifferent about whatever I say. जो कुछ भी मैं कहता हूं मेरा ब्रदर उसके बारे में इंडिफरेंट है, अनकंसर्न है उसके बारे में। इंडिफरेंट के बाद 80% केसेस में हम टू का प्रयोग करते हैं। हालांकि इंडिफरेंट के बाद अबाउट भी आता है, टुवर्ड भी आता है, लेकिन 80% केसेस में अनकंसर्न होने के लिए हम इंडिफरेंट के बाद टू का प्रयोग करते हैं। तो यहां पर इंडिफरेंट के बाद आपका जो सही आंसर होगा वो होगा टू। ठीक है, ये है इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, आपको देखना है। एसएससी में इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड भी पूछे जाते हैं, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड भी पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपको ऐसा वर्ड देखना है जिसकी स्पेलिंग इनकरेक्ट है, गलत है। ठीक है, तो गारंटी जो है इसकी स्पेलिंग सही है, आइटिनररी इसकी स्पेलिंग सही है, राइटिंग की स्पेलिंग सही है, मैग्निफिसेंट गलत है, M A G N I F I C E N T, इसमें आई जो है इसमें एक्स्ट्रा है, तो मैग्निफिसेंट यहाँ पर आपका इसमें आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर कौन सी स्पेलिंग गलत है? एक्सक्यूजिट ये सही है, रेस्टोरेंट सही है, स्केवेंजर, स्केवेंजर सही है। एटिक्वेट में E T I Q U E double T E ये होती है एटिकेट की स्पेलिंग, तो एटिकेट यहाँ पर सही आंसर आपका होगा। इन सभी वर्ड्स के मीनिंग मैं बता देता हूँ। स्केवेंजर क्या होता है? स्केवेंजर एक ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं जो डिस्कार्डेड आइटम्स जो होता है, जो आपने देखे होंगे लड़के कुछ सड़क पर घूमते रहते हैं और पॉलीथीन बैग्स और इस तरह की चीज़ों को इकट्ठे करते रहते हैं, उसको हम बोलते हैं स्कैवेंजर। और एक एनिमल को भी हम स्कैवेंजर बोलते हैं जो डेड प्लांट्स को खाता है या उसके ऊपर फीड करता है। तो दो इसके मीनिंग है स्कैवेंजर के, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये फर्स्ट मीनिंग है और ये सेकंड मीनिंग है। नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं one word substitution, a funeral poem. ठीक है, जब किसी व्यक्ति की डेथ हो जाती है उसको शमशान ले ले जाया जाता है, वहाँ उसका अंतिम संस्कार होता है, वहाँ पर जो पोयम या जो सॉन्ग गाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? आ फ्यूनरल पोयम, उसको हम बोलते हैं एलिजी। ठीक है, पेंडिमोनियम शोरगुल होता है, इन सबके मीनिंग हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। एलिजी का अर्थ होता है फ्यूनरल सॉन्ग, पेंडिमोनियम का अर्थ होता है कैओस, मेहम, बेडलम यानी शोरगुल। तो यहाँ पर ये जो वर्ड दिए हैं ये शोरगुल के लिए दिए हैं, कैओस, मेहम, बेडलम, रैकेट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड हैं और इसमें मेहम जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका एंटोनिम होगा काम और पीस, शांति। पैरोडी का अर्थ होता है व्यंग करना किसी पर, सेटायर, लैम्पून, ट्रेवस्टी, वर्लस्क। ठीक है, ये हैं आपके इसके मीनिंग। सोनेट एक चौदह लाइन की, एक फोर्टीन लाइन की एक वर्स होती है, कविता होती है, एक पोयम होती है। वर्स, राइम, उसको ओड भी बोलते हैं हम, ओड। इसका एंटोनिम होगा आपका प्रोज। तो ये सारे वर्ड्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं one who walks in sleep, जो नींद में चलता है उसको हम क्या बोलते हैं, और इसके लिए आंसर है सोमनेम्बुलिस्ट। सोमनेम्बुलिस्ट जो है इसके लिए सही आंसर है। न्यूमिस्मेटिस्ट जो सिक्के इकट्ठे करता है, न्यूमिस्मेटिस्ट। फास्टिडियस जिसको खुश करना बहुत मुश्किल है, डिफिकल्ट टू प्लीज। और ड्रोबर, ड्रोबर किसको बोलते हैं? जो एनिमल्स को, एनिमल्स को लेके फील्ड्स में जाता है, चराता है उनको, उनको हम बोलते हैं ड्रोबर।
ये है पैराजम्बल के कुछ क्वेश्चन, और यहाँ पर पैराजम्बल में सिंपल सी एक ट्रिक रहती है, पहले आपको नाउन, अ, को रखना है, उसके बाद आपको प्रोनाउन को रखना है, ठीक है। बट से कोई भी सेंटेंस स्टार्ट नहीं होता क्योंकि बट एक कंजक्शन है। तो सेंटेंस मोहनलाल से ये स्टार्ट हो सकता है। मोहनलाल के बाद आप लगा सकते हैं Mohanlal train was late and it reached Kolkata a little after midnight, ठीक है। अब मोहनलाल की ट्रेन लेट थी और, आ, कोलकाता वो पहुँची मिडनाइट के बाद। इसके बाद आप बोल सकते हैं it was his first visit to the city, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमने, आ, एक जर्नी की बात की है और जर्नी के लिए यहाँ पर हमने इट का प्रयोग किया है, यानी पहले नाउन आया है फिर प्रोनाउन आया है। यहाँ पर हमने कोलकाता को यूज़ किया है नाउन को, और यहाँ पर हमने कोलकाता के लिए फिर सिटी वर्ड को यूज़ किया है। तो कॉमन सेंस कहता है कि आर के बाद क्यू इसमें लगना चाहिए, ठीक है। ये हो जाएगा सेकंड। और इसके बाद आप यहाँ पर आ सकते हैं, he thought he would go to a choultry where he would not have to pay rent. Choultry एक रुकने का स्थान होता है ट्रेवलर्स के लिए, ठीक है। तो बट वाला सेंटेंस आप पहले नहीं लगाएँगे, पहले आप एक स्टेटमेंट बोलेंगे, उसके बाद आप कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करने के लिए एक दूसरा सेंटेंस बोलेंगे। तो पी पहले नहीं आएगा, इसमें एस पहले आएगा, यानी एस आपका बनेगा इसमें थर्ड सेंटेंस और पी इसमें बनेगा फोर्थ सेंटेंस। तो आर क्यू एस पी इसमें आपका सही आंसर होगा, आर क्यू एस पी और आर क्यू एस पी, यानी ये इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पैराजम्बल का। एंड स्लोली से सेंटेंस नहीं बनेगा, सेंटेंस आपका यहाँ से वंस से भी सेंटेंस नहीं बनेगा क्योंकि वंस एक तरीके का कंजक्शन होता है। Then से सेंटेंस नहीं बनेगा। देखिए ये तीनों सेंटेंस मैंने निकाल दिए, then इससे नहीं बनेगा, वंस से नहीं बनेगा, एंड से नहीं बनेगा, क्योंकि एंड स्लोली तो आप तब बोलोगे ना जब पहले कोई सेंटेंस बोलोगे, ठीक है। वन से भी नहीं बनेगा, यहां से ये बन सकता है if you transform your energy positively it naturally becomes compassion and love. और उसके बाद आप बोल सकते हैं once you experientially are a part of everything then nobody need to. उसके बाद आप ये वाला सेंटेंस बोल सकते हैं, once you experientially are a part of everything then nobody needs to teach you morality and slowly you reach the pinnacle of self awareness experiencing a unity with all life. क्योंकि यहाँ पर हम एक्सपीरियंशियली वर्ड को यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पर भी वो वर्ड आया है एक्सपीरियंसिंग, तो इसमें आप पहले बोलेंगे आर, फिर बोलेंगे आप पी, एक्चुअली ये क्यू है, ठीक है। तो पहले आप ये बोलेंगे आर, फिर बोलेंगे पी, और इसके आप इसके बाद बोलेंगे आप ये वाला सेंटेंस पहले बोलेंगे, ये हो जाएगा third. Once, once you experientially are a part of everything then nobody needs to teach you morality, then you can do something to improve the situation but without anger. इसके बाद बन जाएगा ये वाला सेंटेंस और इसके बाद ये बन जाएगा फर्स्ट, यानी आपका सीक्वेंस बनेगा Q P R S, Q P R S इसका सही आंसर आपका बन जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं not only people have buying, buying के बाद कैपेसिटी आएगा। Not only people have buying capacity in the city, people here are also, यानी ये बन जाएगा फर्स्ट, ये बन जाएगा सेकेंड और ये बन जाएगा third. Y Z X, Y Z X यहाँ पर आपका आंसर होगा। ये है active passive voice. Ram was singing a beautiful song for his mother. ये है आपका सब्जेक्ट, ये है आपका वर्ब, और राम क्या गा रहा था? राम गा रहा था ब्यूटीफुल सॉन्ग, तो ब्यूटीफुल सॉन्ग बन जाएगा आपका ऑब्जेक्ट। अब ऑब्जेक्ट से आपका पैसिव वॉइस बनता है। ये है आपका फॉर हिज मदर, ये है आपका प्रपोजिशनल फ्रेज, ये एक्स्ट्रा है, ये बाद में लगेगा। तो यहाँ से सेंटेंस बनेगा ए ब्यूटीफुल सॉन्ग। अब चूंकि ये पास्ट कंटिन्यूस टेंस है इसलिए इसमें वॉज और बीइंग का प्रयोग होगा। ठीक है, वॉज और बीइंग इसमें नहीं दिया तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, इसमें केवल इन दोनों में से आपका एक आंसर बन सकता है। A beautiful song was being sung by Ram for his mother, a beautiful song, beautiful song was being sung for his mother by Ram. इसमें आपका आंसर होगा ए, क्योंकि बाय राम को हम पहले लगाएंगे, प्रपोजिशनल फ्रेज को हम बाद में लगाते हैं। ये है आपका नरेशन का एक question. Priya advise me not to go to school the next day. अब देखिए नेक्स्ट डे इसमें आया है, ये जो क्वेश्चन है ये इनडायरेक्ट नरेशन का क्वेश्चन है। इनडायरेक्ट नरेशन को आपको डायरेक्ट नरेशन में चेंज करना है। डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और इनडायरेक्ट टू डायरेक्ट भी पूछा जा सकता है। तो चूंकि एडवाइस किया है और यहाँ पर द नेक्स्ट डे का प्रयोग किया है, इसलिए नेक्स्ट डे के लिए हम टुमारो वर्ड का प्रयोग करेंगे। टुमारो किस में आया है? टुमारो इसमें आया है, इसमें तो नेक्स्ट डे आया है तो ये तो होगा नहीं। और विल हम लगाते हैं एक्चुअली रिक्वेस्ट करने के लिए, लेकिन यहाँ पर सजेशन दिया जा रहा है तो विल इसमें नहीं आएगा। और इसमें, इसमें दैट लगा हुआ है, डायरेक्ट नरेशन में हम दैट नहीं लगाते तो ये भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ये सेकंड वाला, don't go to school tomorrow Priya said to me. ठीक है, Priya advise me not to go to school the next day. तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा don't go to school tomorrow Priya said to me, यहाँ पर इसका आंसर होगा आपका बी।
ये है आपका क्लोज टेस्ट। आपके सीजीएल एग्जाम में आपके पेपर में या तो एक क्लोज टेस्ट आएगा या फिर एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आएगा, दोनों में से कुछ एक पूछा जा सकता है और ये पाँच नंबर का ही पूछा जाता है। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं, इसको देखते हैं। Job performance is by a number of factors, motivation alone does not lead to increased performance. यहाँ पर हम परफॉर्मेंस के डिक्रीज या इंक्रीज होने की बात कर रहे हैं और यहाँ पर चूंकि हम फैक्टर्स की बात कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि जॉब परफॉर्मेंस जो है वो किस चीज़ से अफेक्ट होती है, मोटिवेशन से, एबिलिटी से। तो यहाँ पर जो आंसर होगा आपका इफेक्ट, यहाँ पर देखिए क्या चाहिए आपको, यहाँ पर वर्ब चाहिए क्योंकि इज लगाए तो वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, इसलिए इफेक्ट तो वर्ब नहीं है इसमें। और मेजर्ड और अफेक्ट को हम देखते हैं। इन्फ्लुएंस जो है वो ह्यूमन ओरिएंटेड वर्ड है। इन्फ्लुएंस क्या चीज़ होती है आपकी, आपका परसेप्शन या बिहेवियर जो है वो इन्फ्लुएंस होता है किसी व्यक्ति के द्वारा। और यहाँ पर हम एक्चुअली मेजर्ड की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम अफेक्ट की बात कर रहे हैं कि किस चीज़ से वो चीज़ अफेक्ट होती है। क्योंकि यहाँ पर हम देखिए देख रहे हैं कि the higher the level of ability and motivation the level of performance, level of performance की हम बात कर रहे हैं कि किस चीज़ से वो अफेक्ट होती है, तो इसलिए यहाँ पर आपका आंसर होगा affect. Job performance is affected by a number of factors. ठीक है, इसके बाद हम पढ़ते हैं motivation alone does not lead to increased performance, ability and technology moderate the relationship between motivation and performance. मतलब यदि एबिलिटी आपके अंदर अच्छी है तो मोटिवेशन लेवल हाई होगा और टेक्नोलॉजिकली आप अच्छे हैं तो आपकी परफॉर्मेंस हाई होगी। The higher the level of ability and motivation the higher the level of performance will be. इसमें एक्चुअली यहाँ पर एक ब्लैंक होना चाहिए। The higher the level of ability and motivation, actually ये ब्लैंक है यहाँ पर, चलो कोई बात नहीं। इसमें जो कंपैरेटिव डिग्री होती है तो दो बार यदि कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करते हैं हम तो दोनों बार ही हम दा का प्रयोग करते हैं और दोनों बार ही हम ई आर लगाते हैं। तो यहाँ पर जो आंसर होगा आपका वो होगा the higher. However increasing motivation beyond and level ten to, अब देखिए यहाँ पर एक निगेटिव वर्ड है, यहाँ पर डिसफंक्शनल एक निगेटिव वर्ड है, तो इसलिए यहाँ पर हम कुछ यहाँ पर भी एक निगेटिव वर्ड ही चाहिए एक्चुअली आपको। तो यहाँ पर हो जाएगा increasing motivation beyond an optimal होगा। ऑप्टिमल को हम निगेटिव सेंस में कभी कभी यूज करते हैं। ऑप्टिमल का अर्थ होगा कि सबसे ऊपर, तो यदि मोटिवेशन आपका सबसे ऊपर होता है, सबसे ऑप्टिमल लेवल पर पहुंच जाता है, तो इससे डिसफंक्शनल रिजल्ट मिल सकते हैं, क्योंकि मोटिवेशन लेवल जब सबसे ज़्यादा होता है तो उससे फिर एक्सपेक्टेशंस भी आपके आपकी बढ़ जाती हैं लोगों की आप, आपके साथ, और आपका एंग्जाइटी लेवल भी उससे बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आएगा आपका increasing motivation beyond an optimal level टेन टू, अब देखिए रिजल्ट को हम क्या करते हैं, रिजल्ट को हम डिड्यूस करते हैं, रिड्यूस करते हैं, डिड्यूस करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। रिजल्ट को हम प्रोड्यूस करते हैं। तो यहाँ पर होगा आपका आंसर, यहाँ पर आएगा ऑप्टिमल लेवल, यहाँ पर आएगा प्रोड्यूस, और इसके साथ एंजाइटी का भी एक लेवल बनता है, तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, आ, यहाँ पर हम लगाएंगे बाय के साथ हम क्या किस वर्ड को लगाते हैं, बाय के साथ हम लगाते हैं एकम्पनीड को, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका एकम्पनीड, क्योंकि एफिलिएटेड के बाद बाय नहीं आता, अबेंडेंड के साथ बाय आ सकता है लेकिन अबेंडेंड का कोई यहाँ पर सेंस नहीं बन रहा। अमलगामेट मतलब मिक्स करना, तो एकम्पनीड मतलब मोटिवेशन जब ऑप्टिमल लेवल पर पहुंच जाती है तो उसके साथ एंग्जाइटी भी आती है, तो एंग्जाइटी जो होगी ये यहाँ पर इसका सही आंसर आपका होगा। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो क्लास? यदि अच्छा लगा तो इसको ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए, और कोई फीडबैक आप देना चाहते हैं तो इन कॉल इन नंबर्स पर और व्हाट्सएप नंबर पर आप, आप मुझे फीडबैक दे सकते हैं। यदि कोई भी आपको इसमें एरर लगी हो, कोई भी गलती लगी हो तो उसको इंडिकेट आप ज़रूर करें और उस चीज़ को मैं अप्रिशिएट करूँगा। इस नंबर पर आप मुझे अपना फीडबैक दे सकते हैं और इस ईमेल आईडी पर आप अपना मुझे कमेंट या फीडबैक आप दे सकते हैं। तो ये था सेट नंबर फाइव 2017 का, और नेक्स्ट सेट में और नेक्स्ट वीडियो क्लास में मैं आपसे फिर मिलूंगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। इसको देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.